हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं N D A N A first 2023 वाले बैच के बारे में। तो ध्यान दीजिए, यदि आप एनडीए की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आपके Online Form बहुत जल्दी आने वाले हैं। एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों कब से भरे जाने वाले ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और जो Notification आएगा दोस्तों, आपको बता दें उस Notification में Age Limit क्या रहने वाली है, कि आप इस बार एनडीए फर्स्ट 2023 वाले बैच में अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, ये भी हम आपको बताएंगे। और आपका एग्ज़ाम कंफर्म हो चुका है दोस्तों, अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होने वाला, कब होगा डेट हम आपको बताने वाले हैं। Eligibility Criteria भी दोस्तों हम आपको बताएंगे, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, आपका NDA NA first 2023 वाले बैच का Notification बहुत ही जल्द आने वाला है। और ये कब आएगा तो ध्यान दीजिए, NDA and NA examination first 2023 वाले बैच का दोस्तों Notification आएगा 21 दिसंबर को। जी हाँ दोस्तों, 21 दिसंबर को आपका Notification आने वाला है और 21 दिसंबर से दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा, 100 रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। तो 21 दिसंबर को दोस्तों Notification आएगा, आप तैयार हो जाओ। जिन्होंने भी दोस्तों एनडीए की तैयारी शुरू ना करा तो शुरू कर देना, क्योंकि आपकी Exam Date आ चुकी है। कब आपका एग्ज़ाम होगा दोस्तों ये हम आपको बता देते हैं। अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होने वाला है और 16 अप्रैल को दोस्तों आपका एग्ज़ाम होगा एनडीए फर्स्ट का, ठीक है। 16 अप्रैल 2023 में दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप हमारी माने तो तैयारी में लग जाइए और तैयारी कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया बात है। कमेंट करिए, बताइए कि आप तैयारी करना शुरू किया है नहीं आपने, ठीक है। 16 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होगा तो होगा। संडे को दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला, डेट आ चुकी है और 21 दिसंबर से आप अप्लाई कर सकते हैं एनडीए फर्स्ट के लिए। और दोस्तों इसकी लास्ट डेट भी आ चुकी है 10 जनवरी, तो दोस्तों आप अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट डेट है दोस्तों 10 जनवरी, ठीक है। तो काफ़ी टाइम मिलेगा आपको अप्लाई करने के लिए, आप आराम से फॉर्म फिलअप करना। मेल और फीमेल बोथ दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ये तो आप जानते हैं, ठीक है। 100 रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली एप्लीकेशन, ठीक है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा और किस प्रकार अप्लाई करना है उसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। तब तक आप चैनल पे ऐसे ही बने रहना, इंपॉर्टेंट वीडियो हम आपके लाएंगे, ठीक है। और आप जानते हैं कि यूपीएससी की तरफ से कोई भी अपडेट आता है चैनल पर आपको मिलती है। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो ये आपको क्लियर हो चुका है कि कब आपका Notification आएगा और कब से फॉर्म भरे जाएंगे, लास्ट डेट क्या रहने वाली है, एग्ज़ाम आपका कब होगा दोस्तों, ठीक है। 21 तारीख को आपका Notification आएगा और 21 तारीख से दोस्तों Online Form भरे जाएंगे एंड 10 जनवरी इसका लास्ट डेट यानी कि अंतिम तिथि रहेगी। और 16 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होगा NDA NA examination first 2023 वाले बैच का, ठीक है। ये वाली बात आप क्लियर समझ चुके हो।
अब आगे बात करते हैं दोस्तों हम आपकी एज के बारे में। अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र सीमा क्या होना चाहिए, मेन बात है दोस्तों, ध्यान दीजिए, इसके बिना तो कुछ भी नहीं है। यदि आपकी एज नहीं होगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों इस बार एनडीए फर्स्ट 2023 वाले बैच में Age Limit क्या रहने वाली है, तो हम आपको बता दें दोस्तों, आपकी एज होगी 2 जुलाई 2004 से लेके 2 जुलाई 2004 से लेके वन सेकेंड 1 जुलाई 2007 के बीच, ठीक है। यदि आपकी उम्र सीमा डेट ऑफ बर्थ दोस्तों इसके बीच है तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। मिला लीजिए, 2 जुलाई 2004 से पहले के नहीं होने चाहिए और 1 जुलाई 2007 के बाद के नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो इसके बीच दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। यदि 2004 से लेकर 2007 के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ है फिर तो आप एनडीए फर्स्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कमेंट करके बताइए कि आपकी उम्र सीमा कितना है। यदि आपकी एज इसके बीच है तो फिर आप तैयारी में लग जाइए, 100% आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। हमने आपको एज के बारे में बता दिया है। अब आगे बात करते हैं आपकी Eligibility Criteria के बारे में। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपकी एजुकेशन क्या होना चाहिए, यानी कि पढ़ाई कितना होना चाहिए। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, एनडीए में अप्लाई करने के लिए यदि आप ट्वेल्थ पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, या आप दोस्तों ट्वेल्थ क्लास में आपका कंप्लीट नहीं हुआ अपेयरिंग है दोस्तों, आप भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप आर्मी विंग के लिए अप्लाई करोगे तो टेन प्लस टू पास होने चाहिए, अपेयरिंग होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। आपने बारहवीं किसी भी विषय से क्या हो दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे आर्मी विंग के लिए। लेकिन सुनो मेरे भाइयों, यदि आप एयरफोर्स या एनए के लिए अप्लाई करोगे, नेवल विंग के लिए अप्लाई करोगे तो पीसीएम होना कंपलसरी है। फिजिक्स और मैथ सब्जेक्ट आपके पास होंगे तभी दोस्तों आप एयरफोर्स और नेवल में अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो हमने आपको क्लियर बता दिया कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं। पास दोस्तों हैं अप्लाई कर सकते हैं, या टेन प्लस टू आप कर रहे हो दोस्तों अपेयरिंग एलेवंथ क्लास में या ट्वेल्थ क्लास में आप भी अप्लाई कर सकते हैं। ये वाली बात आप क्लियर समझ चुके हो। और जिन्हों के पास दोस्तों साइंस साइड है वो केवल एयरफोर्स में और एनए में अप्लाई कर सकते हैं, ये क्लियर समझ चुके दोस्तों। वो आर्मी में भी अप्लाई कर सकते हैं, एयरफोर्स में भी अप्लाई कर सकते हैं और एनए में भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड जिन्हों के पास साइंस साइड नहीं है, पीसीएम नहीं है, वो केवल दोस्तों आर्मी विंग के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो अच्छी तरह से हमने आपको समझा दिया आसान भाषा में, और इस वीडियो में दोस्तों कंप्लीट जानकारी दे दी है कब क्या होने वाला है। आपके Online Form बहुत जल्दी आने वाले हैं। जब भी Notification आएगा तो हम टेलीग्राम पर अपलोड कर देंगे। यदि आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना। आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, नहीं तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो आपका Notification दोस्तों 21 दिसंबर को आएगा और 10 जनवरी इसका लास्ट डेट रहने वाला है। 21 दिसंबर से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं।
मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है, ठीक है, मेल के लिए। और दोस्तों 16 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होगा। और एज के बारे में हमने आपको बता दिया, यदि आपकी उम्र सीमा दोस्तों डेट ऑफ बर्थ 2004 से लेकर 2007 के बीच है तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बात आप क्लियर समझ चुके हो। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था, सब कुछ जानकारी हमने आपको स्टेप बाय स्टेप दे दिया है। वीडियो आपको थोड़ा सा ही पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर देना और बाकी इस वीडियो को शेयर कर देना अपने मित्रों में दोस्तों, जो भी एनडीए की तैयारी कर रहा है उन तक आप इस वीडियो पहुंचा देना। और चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं, कोई भी अपडेट आता है एनडीए की तरफ से, ठीक है। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।